वैसे आप भी अपने फ़ोटोज़ को स्टोर करने के लिए Google Photos का यूज़ करते हैं इस वाले ऐप का, एंड यहाँ पे आपने कई सारे फ़ोटोज़ अपलोड किए हुए हैं। अब कई सारे फ़ोटोज़ अगर आपके परमानेंटली डिलीट हो गए, एग्जांपल यहाँ पे इस तरह से क्लिक करके यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करके आपने डिलीट कर दिए। अब डिलीट करने के बाद वो स्टोर करने का एक ही ऑप्शन है, वो ये कि जैसे आप डिलीट कर देते हो, एग्जांपल यहाँ पे इस फोटो को आप डिलीट कर देता हूँ, एंड डिलीट करने के बाद डिलीट के इस ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे अनडू का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके आप फिर से रिस्टोर कर सकते हैं। बट ये रिस्टोर का ऑप्शन अब आपको नहीं आ रहा है, या परमानेंटली आपका फ़ोटो या वीडियो जो भी है वो डिलीट हो गए Google Photos से। तो ऐसी स्थिति में आप कैसे उसे रिकवर कर सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं अपने मोबाइल में, जो जो भी रास्ते हैं वो सभी के सभी आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले रिस्टोर करने के। तो ध्यान से वीडियो को देखिए, वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। एंड लाइक की बात की है तो हंड्रेड लाइक का ही टारगेट है, ज़रूर कंप्लीट करना। वैसे वीडियो देखते देखते आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है निसंकोच कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। कमेंट करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करना। चलिए विदाउट इन्वेस्टिंग your time जानते हैं सीधा तरीका। अब जो जो भी स्टेप बताने वाला हूँ, जो जो भी मेथड बताने वाला हूँ, सभी के सभी ध्यान से फॉलो करिए, एक भी मिस ना करें। पहला तरीका, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसे आप Google Photos ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको लाइब्रेरी के इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ट्रैश का ऑप्शन मिलता है, जो डिलीटेड फ़ोटोज़ है वो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे उन फ़ोटोज़ को रिस्टोर कर सकते हैं जो आपने डिलीट किए। एग्जाम्पल यहाँ पे जैसे आप फ़ोटो पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे रिस्टोर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप बड़ी आसानी से रिस्टोर पे क्लिक करके फ़ोटोज़ को रिस्टोर कर सकते हैं। अब ये फ़ोटोज़ बड़ी आसानी से आपको Google Photos में दिख जाएंगे। और एक बात, यहाँ से अगर आपके परमानेंटली फ़ोटो डिलीट हो जाते या यहाँ पे फ़ोटो ही नहीं मिल रहे तो इस स्थिति में आपको क्या करना है, पहले जानकारी जानते हैं कि यहाँ पे ट्रैश फोल्डर में आपको फ़ोटो नहीं मिल रहे तो उसका सोल्यूशन क्या है। तो यहाँ पे सिंपली आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पे ही लाइब्रेरी पे ही आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद, अब लाइब्रेरी पे आने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक करके अपने आईडी को यहाँ से स्विच कर लीजिए। स्विच करने के बाद यहाँ पे फ़ोटोज़ पे क्लिक करना है। जो जो भी फ़ोटोज़ आपको लगता है आपकी डिलीट हो गई वो यहाँ पे ऊपर आपको चेक करना है। यहाँ पे बड़ी आसान से वो फ़ोटोज़ आपको मिल जाएंगे। फिर भी यहाँ पे भी आपको नहीं मिल रहे तो एक काम करिए, यहाँ पे सीधा ड्राइव यहाँ पे ओपन करिए, गूगल ड्राइव, यहाँ पे Google Photos का ही एप्लीकेशन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आने के बाद थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे ट्रैश के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे भी वो फ़ोटोज़ आपको जो आपने डिलीट किए वो यहाँ पे भी आपको मिल सकते हैं। तो यहाँ पे चेक करिए एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। फिर भी आपको लगता है आपके यहाँ पे फ़ोटोज़ आपको नहीं दिख रहे
तो सिंपल सी बात है, अपने आईडी को यहाँ पे आपको स्विच करना है एंड यहाँ पे ट्रैश फोल्डर ज़रूर चेक करना है। हर जीमेल के ट्रैश फोल्डर आपको चेक करने हैं। वैसे आपने ट्रैश फोल्डर से भी अपने फ़ोटोज़ को परमानेंटली यहाँ से डिलीट कर दिया तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि गूगल अकाउंट से भी ये परमानेंटली डिलीट हो जाएंगे।
तो ये डिलीट करने से पहले ही नोटिस आ जाती है, तो यहाँ पे हम अनदेखा करके परमानेंटली डिलीट कर देते। तो ऐसी स्थिति में कुछ चांसेस है जहाँ पे आप गूगल की मदद ले सकते, गूगल कम्युनिटी की। तो वो कैसे करें एंड कैसे अपने फ़ोटोज़ को रिकवर करें, चलिए जानते हैं।
तो बिल्कुल सिंपल एंड आसान तरीका है। यहाँ पे आपको क्या करना है, Google Photos app को ही ओपन करना है। ओके, दूसरा कौन सा ऐप ओपन ना करें, मतलब ये ऐप ही आपको ओपन करना है। जैसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे आ जाना है एंड नीचे हेल्प एंड फीडबैक का ऑप्शन मिलता है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है डिलीट और restore your photos and videos, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे आ जाना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो कंप्यूटर पे क्लिक कर सकते हैं, एंड्रॉयड यूज़ करते हैं तो एंड्रॉयड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे नीचे आ जाइए, यहाँ पे नो पर क्लिक करना है।
अब नीचे यहाँ पे आपको इस तरह का रिपोर्ट लिखना है। लिखने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे नीचे जो आपका ईमेल आईडी है वो आपको दे देना है। अब आगे सिंपली यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करना है। अब जो ईमेल आपने सबमिट किया था उस ईमेल पे आपको रिप्लाई आ जाएगा गूगल कम्युनिटी का। सेकंड तरीका इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे और भी चांसेस आपके बढ़ जाएंगे फोटो रिकवर होने के। अब यहाँ पे थोड़ी अलग से स्टेप है, वही है स्टार्टिंग में। तो यहाँ पे सिंपली आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है, नीचे आने के बाद हेल्प एंड फीडबैक के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपको आस्क द हेल्प कम्युनिटी इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आने वाला है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए, यहाँ पे थोड़ा भी गलत कुछ आपको टाइप नहीं करना है, बिल्कुल सही तरीके से आप फॉलोअप लेंगे तो कम्युनिटी की हेल्प हो जाएगी फ़ोटो रिस्टोर करने के लिए। तो यहाँ पे आपको ऊपर लिखना है सब्जेक्ट में restore my permanently deleted Google photos. तो सब्जेक्ट में ये लिखने के बाद यहाँ पे नीचे यहाँ पे इस डब्बे में आपको ये लिखना है। तो यहाँ पे लिखना है hey dear Google team, please restore my permanently deleted Google photos. Okay, अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे कैटेगरी में प्लीज़ सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है एंड रिस्टोर फोटोज़ के ऊपर क्लिक करना है। अब नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे अदर का ऑप्शन आपको दिया जाता है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। अब नीचे आने के बाद नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे प्लेटफॉर्म आपको सिलेक्ट करना है, मतलब प्लीज़ सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। जो भी आप यूज़ करते हो, एंड्रॉयड, आईओएस या वेब, जो यूज़ करते हो उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ी देर वेट करना है फ्रेंड्स। अब थोड़ी देर वेट करने के बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे गूगल की तरफ से यहाँ पे इस तरह का ईमेल आपको आ जाएगा। तो यहाँ पे ईमेल में साफ-साफ लिखा है कि चौबीस घंटे आपको वेट करना है। अब जो कम्युनिटी एक्सपर्ट होती है, जो गूगल कम्युनिटी होती है, वो आपसे कांटेक्ट करेगी, तो उनसे आप डायरेक्टली बात कर सकते हैं। वहाँ से ट्वेंटी परसेंट चांसेस है आपके फ़ोटोज़ वहाँ पे रिस्टोर हो जाएंगे। फिर भी अब प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वैसे कमेंट करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करना।
और एक बात, आपके डिवाइस के अंदर के कोई फ़ोटोज़ डिलीट हो गए तो आई बटन पे अलग सा वीडियो है, उस वीडियो को भी ज़रूर देखना, वो भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। वैसे जाते जाते किसी को कोई अकाउंट रिकवर करना है या कोई भी रिस्टोर के रिलेटेड या रिकवर के रिलेटेड वीडियो देखने तो स्क्रीन के ऊपर प्लेलिस्ट आपको शो हो रही होगी, ज़रूर चेक करना। कोई वीडियो नहीं है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.